नमो नरायन जी, नमो नरायन जी, नमो नरायन जी, नमो नरायन जी नारायन भविश्यवानी के खास कारियकरम नारायन जोतिस में आप सभी मित्रों का स्वागत है बात करेंगे नवरात्री के पावन परव के उपर, नवरात्री के विशेश महा परव के उपर क्या उपाय करने चाहिए और किस प्रकार से आपको वरत करना चाहिए किस विदी से आपको चलना चाहिए मैं नवरात्रों की विदी आपको बताने जा रहा हूँ बड़ा ध्यान से समझेगा और इस वीडियो को जादा से जादा आप अपने मित्रों में आगे शेयर भी कीजिएगा दोस्तो सबसे पहले जैमाता की नवरात्री परव और नया साल नया सम्मत जैसे आप समझते हैं कि नया साल आप एक जनवरी को मनाते हैं हर साल इसी प्रकार से जैसे कि अगर आप हिंदू इजम से संबन्द रखते हैं हिंदू भाई बंदू हैं तो आप होली मनाते हैं क्योंकि आप बोलते हैं कि मैं हिंदू हूँ आप दिपावली मनाते हैं आप बड़े बड़े तिवार मनाते हैं बसंद पंचमी मनाते हैं क्योंकि आप बोलते हैं कि मैं हिंदू हूँ इसी प्रकार से हिंदू नव वर्ष जो है वो चेतर नवरात्रे के प्रत्थम नवरात्रे के दिन नया सम्मत शुरू होता है यानि कि नया साल सुरू होता है तो जो हमारा नया सम्मत है सबसे पहले वो 2076 का जो नया सम्मत है वो इशुरे कृपासे मा भगवती के आशिरवात से इस साल 6 अपरेल 2019 को नवरात्रे में शुरू हो रहे हैं तो पहला नवरात्रा और नया सम्मत दोनों एक साथ 6 अपरेल को शुरू होने जा रहे हैं दोनों में विशेश बात यह है कि इस बार पांच सरवार्त सिद्धियोग है पूरे नौ दिन के अंदर, पूरे नवरात्री के ऐद और इस बार कुछ खास बात और भी है नवरात्री में चो घट स्थापना है, कलस की स्थापना का जो मूरत जो विशेश रहता है मैं आपको वो भी बताऊंगा और आपको क्या दानपुन्ने क्या उपाय करना चाहिए मैं वो भी बताने जा रहा हूं और विसेश रूप से ये नवरात्रों में इस बार खास क्या है मैं वो बताऊंगा और क्या उपाई विशेश करें क्या विधी करें वो विशेश बताऊंगा ध्यान से समझिएगा सबसे पहले आपने नवरात्री के दिन प्राता काल स्नान ध्यान करके मा भगवती को ध्यान करते हुए गर का जो मंदिर उसे साप सुत्रा करना है वहाँ पे लाल रंग का कपड़ा बिछाना है हो सके तो सवा मिटर लाल कपड़ा बिछा करके उपर गनेश महराज की और मा बगवती का चितर रखना है एक आपने मिट्टी का कलस का अरेंजमेंट करना है और उसमें जों, मिट्टी और जों आपने साथ मोने है तो आपने मिट्टी और जों का बहुत समावेश रखना है उसमें थोड़ा गंगा जल भी रखना है पूरी विदी विधान से जितनी शर्दा हो से कि उतनी शर्दा से आपने ये पूरा कारिया करना है इसमें विशेस आप क्या काम करेंगे सबसे पहले 6 April शनीवार को प्रातय काल दो मूरत है एक सुबह 7.30 बजे से लेकर के 9.00 बजे तक का विशेस मूरत है और दूसरा मूरत दिन में दोपैर में 1 बज कर 30 मिनट से लेकर दोपैर 3.00 बजे तक का विशेस मूरत है तो दो विशेश मूरत जो है इस विशेश मूरत में कलस की स्थापना करनी है जदतर लोग क्या करते हैं प्राता काल के समय मी करना चीए प्राता काल ही जदतर करते हैं तो सुबह साधे साथ से नो बजे का कलस की स्थापना का बेस्ट मूरत है अब कलस स्थापना करने के लिए आपको थोड़ा गंगाजल डालना है उसमें जो बीजने हैं अपने अपने घर में जैसे कि आप हर साल लगाते हैं जिनको जैसी विदी आती है नहीं तो आप YouTube पे भी हमारा पूरा प्रोग्राम देख सकते हैं नारायन भविश्यवानी में एस्ट्रो फ्रैंड नारायन नारायन में या नारायन एस्ट्रो इंडिया के नाम से भी आप हमें सब्सक्राइब करके पूरा प्रोग्राम दवारा देख सकते हैं अब करना क्या होगा आपने लाल कपड़े के ओपर मा भगवती की अक्चितर रखना है कल इसकी स्थापना करनी है गनेश जी को आपने प्राठना करनी है सबसे पहले गनेश महराज की और उसके बाद मा भगवती की नवगरहों से प्राठना करनी है कुल देवी दिवताओं किसे लाम कीजिएगा अखंड जोत जलाएंगे तो बहुत सभग्य देता है बहुत सफलता मिलती है बहुत अच्छी बात है और किसी कारणवाश यह आप अखंड जोती नहीं जिला पाते तो आप सुबह और शाम एक एक दो दो घंटे वाली जोत जरूर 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 जलाईएगा पूरे नो दिन तक नवरात्रे में अगर आप वरत करते हैं बहुत वरत के कई सारी विदी हैं एक पूरा जल पे रहना कुछ भी नहीं खाना दूसरा है आप जल के साथ में फल खा सकते हैं दूद ले सकते हैं तीसरा होता है कि आप एक समय भोजन कर सकते हैं और और बहुत सारी अलग-अलग विदी से रखे जा सकते हैं जैसी जिनकी शर्दा होती है वरत के दुरा नॉन्वेज, ड्रिंक, अंड्या, मा, साहरी, किसी भी वस्तू का प्रियोग करना शास्त्रों में वर्जित है आपके घर में, रसोई में भी अगर ऐसा समान है तो आप बिलकूर आज ही उसे निकाल दीजिएगा नवरात्री के अंदर आपने वरत करने हैं, वरत के साथ साथ में अगर आप वरत नहीं कर सकते तो आप दो वरत जरूर कीजिएगा, पहला और दूसरा या फिर कुछ लोग क्या करते हैं, पहला और आठमा वरत कर लेते हैं, नौवे दिन भोग डाल देते हैं तो इस प्रकार से अलग-अलग विदी से आप शर्दा भगवती से, शर्दा प्यार से आप मा भगवती दुर्गा जी की नौ दिन तक पूजा करेंगे, अलग-अलग रूप में भी पूजा होती है, वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी ज्यादा चक्र में ना पढ़ अब ये इस नवरात्रे में खास बात क्या है, ये रेवती नक्षत्र में शुरू हो रहे हैं, रेवती नक्षत्र में शुरू होना अपने आप में खास बात है, दूसरी बात पांच सरवार्थ सिद्धियोग इन नवरात्रों में मकान की नीव रखनी है, आपने कोई बच् चुछ बी नई प्लैनिंग है कोई आपने विदेश जाने से संबंदित नई फाइल विजा फाइल लगानी है या आपने को लॉट्री का टिकट प्लैन करना है या आपने कोई माता पिता के नाम पे कुछ करवाना है या गिफ्ट देना है या लेना है या संतान समंधी कोई विशेश कारिया करना है वो सारे कारिया आप इन खास नवरात्रीज में कर सकते हैं क्योंकि इन में पांच सरवार्त सिद्धी योग मूरत हैं और दो रवी योग बनते हैं रवी योग अपने आप में खास ह अर्थ बता दू जिसमें सब कारियों की सिद्धी हो और कोई बी ऐसा कारिय जिसमें आप सबी कारियों में आपको जिसमें सफलता इसे कारिया की जा सकें वो सरवार्थ सिद्धियों कहलाते हैं दूसरी बात मित्रो नवरात्री के अंदर इस बार अश्टमी और नौमी दो जो तिथिये हैं वो एक दिन इकटी रहेंगी यानि कि जो नौमी तिथिये वो अश्टमी वाले दिन प्राता काल शुरू हो जाएगी लगभग इसका समय र रहेगा क्योंकि अश्टमी वाले दिनी नौमी का भूग डलना है तो नवरात्री का जो भौग डलेगा यानि कि जो अंतिम नवरात्रा रहेगा वो 14 एपरेल को मनाया जाएगा और उस दिन राम नौमी मनाई जाती है और पुख्या नक्षत्र रहेगा और भगवान राम का जो जनम हैं वहीं पुख्या नक्षत्र के अनुसार अनुसर तो आपने नवरात्री के नोग के नो दिन आपने विधी विदान से पूजा अपने शर्दा रखनी है जिनकी शादी नियों हो रही जिनके शादी में विलंब हो रहे वह इन नवरात्री में वरत जरूर करें मा भगवती से आराद नहीं करें आप अगर वरत नहीं कर सकते तो आपने एक नारियल रोज लेना है और अपने विवाह की मनोकामना बोलके मा दुर्गा जी के मंदिर में रोज चड़ाकियान है किसी कारणवाश अगर लेडिस हैं आप मंदिर में नहीं जा सकते अशुद अवस्ता के कारण पीरेड्स के कारण किसी और अशुदता के कारण तो आपका माता पिता या भाई बंदू कोई भी परिवार का मित्र सखा कोई व्यक्ति अगर कस्ट में हैं कोई संकट में मुसीबत में तो उनके नाम का एक नारियल आप रोज मा भगवती को प्राथना करके सच्चे मन से चड़ाकिया मंदिर में अच्छी सफलता मिलेगी आप एजुकेशन की त्यारी कर रहे हैं को आई-एस ऑफिसर बढ़ने की त्यारी कर रहे हैं जुडिशली के एक्जाम दे रहे हैं या कोई आपने कोई और को कमपेडिटिव एक्जाम की प्लैनिंग कर रखी है तो आप इन दिनों के अंदर मा भगवती को और मा सर्श्वती जी का रोज नमश्कार करना और एक नारियल आपने सची शर्दा से मा भ जाएगी इन दिनों में ग्रहें भी बहुत सारे चेंज हो रहे हैं और जो बात रही पाप ग्रहों की बुरे ग्रहों की मा दुर्गा जी शक्ती हैं की पूजा करने से सबी ग्रहय शान्त होते है मा दुर्गाजी की पूजा करने से पूरे ब्रहमांड में जित्ते भी देवी देवता है यक्ष, राक्षष, ब्रह्म, राक्षष, वैताल, कुश्मांड, देवी, देवता, असंख्य, असंख्य शक्तियां जितनी भी हैं सब देवी की अधीन आती है तो जो देवी की पूज करता है 9 दिन तक सारे संसार की सारी शक्तियां उस इंसान से प्रसंद रहती है और उसे अशीरवाद देती हैं तो मित्रो इस प्रकार से आपने नो दिन तक रोज देशी देशें कि त्यारी कर रहें या शादी कर रहें तो पीले रंग के बैफार में नुक्सान और रहे हैं तो दूढ़ाना है और घर के अंदर रोज गनेश जी की आपने आरती करनी है नो दिन तक पहले गनेश जी की करनी है उसके बाद मा भगवती की करनी है इस प्रकार से दोस्तों आप ये 6 अपरेल से शुरू होने वाले यानि कि कल 6 अपरेल 2019 से शुरू होने वाले नवरात्रे का विदी विदान से आप पूजा कीजिएगा, सच्ची शर्दा से कीजिएगा और इसका लाब उठाईएगा मैं आपका मित्र डॉक्टर नारायन आचारिया चंडिगर से दोस्तों, आप मेरा यूट्यूब चैनल नारायन एस्ट्रो इंडिया और दूसरा हमारा टीवी चैनल है एस्ट्रो फ्रेंड नारायन नारायन के नाम से आप मुझे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको रोज आपको नए ने वीडियो नए więcej प्रोग्राम आपको देखने को मिल सके फइस्बुक पे भी आप मुझे नारायन एस्ट्रो इंडिया और नारायन भविश्यवानी के नाम से आप मुझे फोलो कर सकते हैं डोक्टर नारायन आचारिय को मित्रो आग्या दीजिए और आप अगर मुझे परस्नली मिलना चाते हैं होरोस्कोप से रिलेटिड डिसकुशन करना चाते हैं अगर आप गाइडलेंड लेना चाते हैं या कोई भी जोतिसी है शलाहा लेना चाते हैं तो आप मुझे चंडिगड सेक्टर 33 में आकर के परस्नली आपोइडमेंट टीवी स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं पर आप नंबर लेकर के आप मुझे कॉंटक्ट कर सकते हैं आग्या दीजिए नमो नाराइन जी नमो नाराइन जी नमो नाराइन